दोस्तों, आज के इस वीडियो के ज़रिए हम लोग बहुत ही एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन का सोल्यूशन के बारे में जान रहे होंगे। क्वेश्चन बहुत ही बड़ा है और हर एक बिगिनर के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन है क्रैकन बीजीएमआई भाई की तरफ से। इधर में बहुत ही बड़ा क्वेश्चन है, आपको दिख रहा होगा स्क्रीन के ऊपर। सर, मेरा नया वेबसाइट है और मैं यूट्यूब से वीडियो सुन के समझ के कंटेंट लिख रहा था यूएसए के लिए। 24 से लेकर 27 तक दो तीन पोस्ट के अंदर अच्छा इंप्रेशन आया था। एक महीने से blogging कर रहा हूँ और अभी कुछ इंप्रेशन नहीं आ रहा है। ये क्या मेरा नया वेबसाइट है, इसके लिए डाउन हुआ है। जो पोस्ट मैंने लिखा था उसके अंदर कुछ भी ट्रैफिक नहीं आ रहा है और मैं अभी काम करना थोड़ा कम कर दिया हूँ और मेरा पहली बार में ही गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिल चुका है। समझ नहीं आ रहा है क्या करना चाहिए मुझे, इसका कारण क्या है। बेसिकली कोर अपडेट के कारण है या स्पैम अपडेट के कारण है या मेरा वेबसाइट नया है इसके लिए, तो कुछ हेल्प भाई को चाहिए। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बहुत सारा कुछ आपको सीखने के लिए मिलेगा और बहुत सारा कुछ आज के इस वीडियो के ज़रिए हम लोग जानेंगे। सबसे इम्पोर्टेंट बात, भाई का वेबसाइट यूएसए पे रैंक्ड है, पहली बार में ही गूगल एडसेंस का अप्रूवल भाई को मिल चुका है और भाई का वेबसाइट के अंदर अच्छा खासा ट्रैफिक आ रहा है और भाई एक महीने से blogging कर रहे हैं। इसका मतलब भाई के वेबसाइट के अंदर अच्छा खासा क्वालिटी फुल कंटेंट है, क्योंकि अगर आपके वेबसाइट के अंदर क्वालिटी फुल कंटेंट नहीं रहेगा तब गूगल आपको कभी भी गूगल एडसेंस का अप्रूवल नहीं देगा। गूगल एडसेंस के अप्रूवल है, इसका मतलब आपके वेबसाइट के अंदर जब आप अप्लाई अप्लाई किए थे अच्छा क्वालिटी फुल हेल्पफुल कंटेंट है। उसके बाद बहुत सारा रीज़न हो सकता है जिसके कारण से भाई का वेबसाइट का Traffic Down हुआ है और जो भी बंदे बिगिनर इस वीडियो को देख रहे हैं आप लोगों का भी सेम प्रॉब्लम हो सकता है। हो सकता है आपके वेबसाइट के अंदर ट्रैफिक नहीं आया होगा और कैसे ट्रैफिक को इंक्रीज़ करें उसके बारे में डिटेल में आज की इस वीडियो में बात किया जाएगा। बेसिकली भाई ने दो तीन गलतियाँ इधर में की है जो हो सकता है, क्योंकि भाई के वेबसाइट के बारे में मुझे नहीं पता है। बेसिकली तीन गलतियाँ इधर में होने का चांस है। पहला है, भाई जब अप्लाई किए थे उसके बाद एडसेंस अप्रूवल मिलने के बाद कुछ थीम प्लगइन का कस्टमाइजेशन पे कुछ दिक्कतें किए होंगे, जिसके कारण से वेबसाइट के अंदर लेजी लोड हो रहा है हर एक चीज़ और गूगल से डिरैंक्ट हो चुका है, इंप्रेशन नहीं आ रहा है। दूसरा गलती, भाई का वेबसाइट का सर्वर अच्छा नहीं है, जिस कारण से भाई का वेबसाइट के अंदर पेज स्पीड का जो लोडिंग स्पीड होता है वो घट चुका है, इसके कारण से डिरैंक्ट हो चुका है। एंड थर्ड है, भाई का स्पैम अपडेट के कारण जो है वेबसाइट का Traffic Down हुआ है। तो हम लोग फाइंड आउट करते हैं कौन सा कौन सा कारण हो सकता है। बेसिकली ये तीनों कारण हो सकता है। तो स्पैम अपडेट से कैसे बचना है उसके लिए एक फुल वीडियो आपको ऑलरेडी चैनल पे मिल जाएगा, उसको देख लीजिएगा। और जो सर्वर का बात है तो होस्टिंगर बेस्ड सर्विस है, देता है चीप प्राइस के अंदर, आप उसको यूज़ कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डिस्काउंट लिंक आपको मिल जाएगा, थ्री हंड्रेड रुपीज़ का डिस्काउंट। सर्वर आप अगर होस्टिंगर का ले लेते तो आपका सर्विस का जो प्रॉब्लम है सर्वर का हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगा। दूसरा बात, अगर आप कुछ चेंजेस किए एडसेंस अप्रूवल लेने के बाद उसको फिर से सही कर लीजिए। जेनेट प्रेस या एस्ट्रा थीम को यूज़ करिए, आपका थीम का एंड प्लगइन का कुछ भी एरर नहीं आएगा। जीपीएल प्लगइन अगर आप यूज़ कर रहे कर रहे हैं प्लीज़ उसको रिमूव कर दीजिए, इससे बहुत ही बैड इम्पैक्ट आता है साइट के अंदर। दोस्तों अभी आपको क्या करना चाहिए, सबसे इंपॉर्टेंट बात, आप जो इधर में मेन गलतियाँ किए हैं, आप एक महीने से blogging कर रहे हैं, आपके अंदर अच्छा खासा ट्रैफिक आ रहा था, उसके बाद जब ही ट्रैफिक थोड़ा डाउन हुआ आप blogging को छोड़ रहे हैं, काम लूज़ कर दिया। यही है आपका सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट मिस्टेक। ये जो टाइम पीरियड है, अभी का टाइम, जब आपका Website के अंदर इंप्रेशन बहुत ही डाउन है, इस टाइम के अंदर आपको सबसे ज़्यादा काम करना चाहिए और आप जो है इस टाइम के ऊपर ही बहुत ही कम काम कर रहे हैं। यही आपका मेन गलती। और blogging के अंदर अप्स एंड डाउन होते रहता है। अगर आपका बेसिकली आपको तीन चीज़ फिर से करना पड़ेगा इसको रिवाइव करने के लिए। ये जो हो गया बेसिक सा बात जो ऑलरेडी कवर कर दिया। अभी हम लोग जानेंगे कि Website को सेटअप सबसे पहले आपको अच्छे से करना है, उसके लिए चैनल को आपको वीडियो मिल जाएगा और किसी भी अच्छे कीवर्ड के ऊपर फाइंड आउट करना है आपको, उसका भी full keyword research tool video guide एक घंटा बीस मिनट का आपको चैनल पे मिल जाएगा। उसके ज़रिए आप यूएसए के लिए, इंडिया के लिए, किसी भी कंट्री के लिए कीवर्ड चूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आपको Website सेटअप हो गया, कीवर्ड का फाइंड आउट फाइंड अप कर लिए। उसके बाद आप सिंपली उसके ऊपर कंसिस्टेंट बिना देखे बिना सुने चार से पाँच महीना काम करिए, आपके Website के अंदर hundred and one percent traffic आने लग जाएगा। भाई का इधर में एक महीने के अंदर ही ट्रैफिक आ चुका था, इसके लिए भाई ने क्या किया कि काम करना बंद कर दिया जब भाई का इंप्रेशन डाउन हुआ। तो आपको सिंपली एक ही सजेशन, काम आप करते रहिए, आपका हंड्रेड परसेंट ट्रैफिक वापस आ जाएगा। किसी भी अल्ट्रा टिप्स एंड टिप्स नहीं है भाई के लिए, यही मेरा पर्सनल टिप्स रहेगा कि अगर आपके Website के अंदर गूगल एडसेंस का अप्रूवल है, इंप्रेशन भी आ, आ रहा था, इसका मतलब आपके Website के अंदर क्वालिटीफुल कंटेंट था। अगर आप कुछ चेंजेस किए हैं बाद में तो उसको फिर से बैकअप कर लीजिएगा एंड ऑल सेट, आपका Website फिर से जाएगा। और अभी आप सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंटली काम करिए, हंड्रेड एंड वन परसेंट आपके Website के अंदर ट्रैफिक आएगा। और कुछ भी क्वेश्चन रहता है, प्रॉब्लम रहता है तो इंस्टाग्राम ओपन है, कमेंट बॉक्स भी ओपन है, कमेंट करिए, आपका भी प्रॉब्लम इस तरह से किसी भी वीडियो में सोल्यूशन कर दिया जाएगा। Thank you दोस्तों।